Good morning friends, welcome back to my channel. आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारी अपनी चैनल Vibha's Life में। आज का ब्लॉग मेरा देखिए शुरू हो चुका है। सुबह सुबह आज हम सफाई करने बैठ गए हैं और इनको भी <laughs> लगा दिए हैं सफाई करने के लिए। ये मेरे यहाँ ना सीजन में ही प्याज लहसुन खरीद के सब रखा जाता है, तो यहाँ तो इस टाइप में जगह बहुत कम है, तो नीचे तो नहीं फैला के रख सकते क्योंकि उसके लिए बहुत जगह चाहिए जो कि है नहीं। तो हम लोग टोकरी में ही ये बांस वाला टोकरी खरीद के इसी में रखते हैं। इसमें हवा लगता रहता है तो जल्दी ज़्यादा ख़राब नहीं होता। फिर भी इसको महीने दो महीने में देखना पड़ता है कि मतलब ये ख़राब ना हो जाए, ख़राब होता ही है ये सब। तो अभी मेरा बहुत दिन हो गया था इसको देखें, दो महीना से ऊपर हो गया था। हम कहें आज हमको फिटनेस क्लास भी नहीं जाना था, तो आज इसी में <laughs> सफाई में लगते हैं। तो ये प्याज है, तो ये भी थे नहाने जा रहे थे, हम बोले बस प्याज मेरा छटवा दीजिए, उसके बाद जा कर के नहाइए। प्याज लहसुन दोनों हम लेकर के बैठे हैं, तो अभी प्याज का सफाई कर रहे हैं, उसके बाद हम लहसुन का करेंगे। तो ये भी बैठ गए हैं करने। ये सब ना अकेले काम बिल्कुल नहीं होता। इनका नाश्ता बन गया है, अभी हम लोग का खाना नहीं बना है, तो अब ये काम कर लेंगे, उसके बाद फिर खाना वाना बनेगा। तो ये देखिए, ये है, इसमें बड़ा प्याज जो एकदम फ्रेश है उसको रख रहे हैं, और इसमें है छोटा है जो थोड़ा थोड़ा छिलका छूटा है वो, और ये लहसुन है, इसको अभी <laughs> साफ करना है। इसमें भी ख़राब हो रहा है, एक एक ठो मतलब बेकार हो गया है, तो उसको निकालना है और ये सब का पत्ता <laughs> निकालना है। और अभी मेरा काम पूरा हो गया, लहसुन और प्याज सब साफ हो गया, बेड के <laughs> नीचे का भी घुस के कर दिए। बस इतने में ही एकदम थक गए हैं हम तो। नहा लिए हैं अभी, अब चल रहे हैं, देखते हैं क्या खाना बनता है, क्या <laughs> बनाते हैं। किट्टू तो अभी नहीं, आज उसका मीठा कुछ खाने का मन कर रहा है, तो हम कहें चलो उनको तुमको कुछ मीठा भी बना करके खिलाते हैं। तो आज हम खाने में बहुत स्पेशल मीठा बनाएंगे, आप लोग लास्ट तक video देखिएगा, बहुत ही मतलब अच्छा video है, तो आप लोग लास्ट तक video में बने रहिए।
<laughs> तेरी कहीं के।
अभी खाना बनाना है।
हाँ, हाँ, अरे मत हाँ, मत खा।
ये एन तो खा पी के मस्त हो गई, इनकर खाना बन गई।
मत खा सूता।
अभी हम लोग का खाना बनावे के है,
रात के बनी।
रात के बनी, अभी नो खाई।
हाँ। हम्म, चला।
चलो
खाटी।
अभी खाने में हम चल रहे हैं, बनाएंगे दाल चावल चोखा। वो तो रोटी खा लिए हैं, रोटी सब्जी उनका हो गया था। तो हम किट्टू अपने लिए अभी बोले ना, काम सफाई करके अगर नहा धुला लीजिए तो फिर खाना बनाने का मन नहीं करता, भूख लग जाता है, लगता है कि बस बना बनाया मिले और खा के हटे। तो कुछ नहीं, आज बस दाल चावल, उसी में आलू डाल दिए, चोखा मेरा ये होगा। अभी फिर हम आज किट्टू का कुछ मीठा खाने का मन है, तो जब तक मेरा दाल चावल पकेगा मेरा मीठा भी बन के तैयार हो जाएगा। तो अभी देखिए आज हम मीठे में जा रहे हैं बनाने moong dal halwa, जो कि बहुत ही टेस्टी होता है। तो इसमें दाल भिगाने का कोई jhanjhat नहीं है, हम दाल bhigaye नहीं हैं। देखिए एकदम सूखा दाल है और इसमें तेल घी कुछ नहीं डाले हैं, बस इसको अभी ऐसे ही रोस्ट करना है, भुनना है गोल्डन होने तक। ये पूरी दाल जब पूरा गोल्डन हो जाएगा, मतलब जब तक ये गोल्डन हो जाए तब तक भूनना है इसको बिना तेल घी का। तो ये देखिए मेरा दाल एकदम बढ़िया हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। ये एकदम देखिए एकदम मस्त हो गया है, पूरा गोल्डन हो गया है। अभी इसको ठंडा करके बढ़िया से इसको पीस देंगे और इतना मतलब एकदम महीन नहीं पीसना है, इसको थोड़ा सा दरदरा ही पीसना है, दाना दाना रह जाए, जैसे शादी ब्याह वाला hlwa होता है उस तरीके से बनाएंगे तो उसमें भी देखते हैं दाना दाना रहता है, तो इसको एकदम दरदरा पीसना है, ज़्यादा महीन करके नहीं पीसना। तो अभी हम पीस लिए हैं और अभी घी में देखिए, सॉरी <laughs> कढ़ाई में देसी घी डालेंगे। अभी आधा घी अभी डालेंगे, फिर बाद में। तो आप लोगों को तो पता ही है कि देखिए अभी ये पूरा टेघरा हुआ नहीं है, अभी ये मतलब पिघला हुआ नहीं है, पिघलेगा तो और हो जाएगा। तो अभी इसमें अगर बढ़िया hlwa चाहिए तो घी तो लगता ही है, घी तो इसमें लगेगा। तो अभी देखिए ये हम पूरा एकदम दरदरा पीसे हैं, पूरा एकदम महीन नहीं किए हैं। तो अभी मेरा घी गर्म हो चुका है, अभी इसमें हम डाल देंगे। मतलब अभी इतना हम इसमें घी डालेंगे कि उसमें पूरा अच्छे से पक जाए। और इसको डालने के बाद ये भुना हुआ तो दाल है ही, इसको ज़्यादा देर तक भूनना नहीं है। ये देखिए घी में मतलब एकदम अच्छे से हो जाए, तो इसको बस 5 मिनट हम घी में भूनेंगे और फिर उसके बाद पानी डालेंगे। तो अभी हम 5 मिनट मेरा हो चुका था और पानी डाल दिए हैं। आंच को एकदम धीमी किए। ये चूल्हा मेरा <laughs> वैसे भी धीमा चलता है, तो धीमा किए हैं, धीमा करके डालेंगे। और ये इसमें मतलब ऐसा डालेंगे कि गुठली ना बने। इसको अगर थोड़ा मोड़ा गुठली दिख रहा है तो पलटे से आप करेंगे तो वो अच्छे से आसानी से छूट जाता है, इसमें कोई चक्कर नहीं है।
बढ़िया से। तो इसमें पानी कुछ ज़्यादा ही डालेंगे क्योंकि दाल भी फूला हुआ नहीं है, मतलब भीगा हुआ नहीं है और भुना हुआ है, तो दाल को पकने के लिए उसमें पानी डालेंगे। अभी थोड़ा गाढ़ा हो गया था तो इस टाइम इसमें हम चीनी डाल देंगे। चीनी आप अपने अनुसार डाल दीजिए, कोई मेज़रमेंट नहीं है। वैसे hlwa तो मीठा ही अच्छा लगता है। तो अभी देखिए मेरा hlwa सूख चुका है, तो इसमें और फिर से घी डालेंगे। बहुत बड़का वाला चम्मच से एक डेढ़ चम्मच लिए, एकदम बड़ा चम्मच से घी। और डालना चाहते हैं तो आप लोग और घी डालिए इसमें। तो जितना देखते नहीं देखते हैं ना शादी ब्याह में बहुत ज़्यादा घी रहता है, तो अभी तो हम कम में बना रहे हैं, फिर भी इतना बहुत है। इसमें kesar डाल दीजिए तो कलर चेंज हो जाता है, या येलो कलर में फूड कलर जो आता है वो, लेकिन मेरे यहाँ ये मना करते हैं कि फूड कलर नुकसान करता है। देखिए वैसे ही इसका बहुत प्यारा इसका कलर आया है, तो फूड कलर या कुछ हम कलर नहीं डालें। ये देखिए एकदम दानेदार बनके moong dal halwa तैयार। अगर आपका एकदम से मन कर दे moong dal halwa खाने का, तो ना भिगाने का झंझट ना कुछ, बस फटाक से moong daal लीजिए, भूनिए, पीसिए और घी में बना दीजिए। मेरा moong dal halwa बन के तैयार। और आप लोगों को अगर ड्राई फ्रूट्स पसंद है तो इसमें डाल दीजिए। हमको और किट्टू को इसमें ड्राई फ्रूट्स <laughs> नहीं पसंद है, इसलिए हम नहीं डाले हैं। अगर आप लोगों को पसंद है तो प्लीज़ डाल दीजिए और अच्छा लगेगा। तो ये था मेरा moong dal halwa recipe bina bhigaye। अगर आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर subscribe ज़रूर कर दीजिएगा video को। जो नए हैं मेरे चैनल पे प्लीज़ subscribe करके आप भी मेरे परिवार में शामिल हो जाइए। बस मिलते हैं आप लोगों से एक ऐसे ही अच्छे से रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।